हम खाटू शाम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं शीस के दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार करमगतों का उद्धार ये खाटू की सरकार करमगतों का उद्धार भारत वर्स में एक प्रदेश है भगतों राजस्था सीकर जिले में बना हुआ है इनका पावंधा दूर दूर से भक्त यहां दर्सन को आते हैं मुहमागी सब अपनी मुरादे इनसे पाते हैं शाम धड़ी कहता कोई इनको तिन बाड़ धारी स्री कृष्ण जी के ही ये कहलाते हैं ओतारी क्यूंकि इन्हों ने स्री कृष्ण को सीस का दान दिया खुद भगवान ने इनको तो है ये वरदान दिया शाम के नाम से इसलिए ये पूजे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दाने खाटू वाले शाम कहते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उद्धा ये खाटू का सरकार कर भगतों का उद्धा खाटू शाम की यूतों वगतों कथा बड़ी प्राची धर्म युत्ध हुआ कुरू छेत्र में है पांडों काली धिम हिडिमबा दोनों ने आपस में व्याह रचाया वीर घटोत कच नाम का पुत्र फिर दोन होने पाया वीर घटोत कच की ही बन कर आए ये संता मात पिता ने सुभ मुहूरत में दिया बरभरिगना बरबरिक भी अपने पिता सम हुए बड़े बलवा करके कठिन तप देवी मा से तीन लिये है बा ऐसे बार जुलक्ष भेद वापिस आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिसक दानी खाटू वाले स्याम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सर का तरे भगतों का उधा ये खाटू की सर का तरे भगतों का उधा कौरों पांडों की सेना जब सामने आन खड़ी देखूंगा युध बरबरीक की इच्छा बड़ी हुई युध देखने की मंसा से वो है चले आए अपने तुनीर में तीन बाड भी संग में वो लाए कृष्णा जी ने देखा कौन युधा आया है ना कोई से ना तीन बाड बस साथ मिलाया है कृष्णा जी फिर उस युधा का भेद जानने आये वीर पुरुस तुम कौन हो मुझको इतना दियो बताए अपना पर चैबर बरिक फिर उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तर्भगतों का उल्धा ये खाटू की सरकार तर्भगतों का उल्धा कहने लग वैसे तो मैं ये युद्ध देखने आया पड़े जरूरत ही सीलिये संग तीन बाड मैं लाया कृष्णा जी लग पूछन किसका साथ निभाओगे तीन बाड से युद्ध भला कैसे करपाओगे बर बर कहिन बाडों पर करना ना संका एक बाड से भेदू लक्ष तुम कह दो जिनका एक पीपल के पास में फिर तो कृष्णा जी आए बोले के इसके पत्तों को भेदिक दो दिख लाए एक पत्ता वो अपने पाओं तले दबाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर्मगतों का उल्धा बर बर इक ने छोड़ा बार फिर जप करके एक मंतर वाले आए सारे पीपल के पत्तों का आया वो बाद कर्दा कृष्णा जी के पाओं में जैसे ही बाड आया बर बरीक ने कृष्णा जी को फिर है चेत आया है ब्रामण तु इस पत्ते से लोब पाओं हटा बरबरीक के बाल ने तो बत्ता भी भेद दिया कृष्णा जी बोले योद्धा हो आप तो बड़े महार मैं हूँ निर्धन ब्रामन कुछ मुझे को दे दो तुम दान दान शीश का बरबरीक सफिर वो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका कर भगतों का उता ये खाटू के सरका कर्भगतों का उल्दा अपना असली रूप है फिर तो किश्मा जी ने दिखाया लेकिन अब तो बरबरी कभी वचनों में घिर आया बोले दान शीश का भगवन मैं तो कर दूँगा लेकिन इच्छा है मेरी युध पूरा देखूंगा अपने वचन को बरबरीक ने पूरा फिर तो किया भागुन सुकले द्वा दसी को सीस कदान दिया क्रिश्ना जी ने खुस होकर फिर दिया उन्हें वरदान मेरे नाम से होगा पूजन अमर रहे तिरा ना शीश के दानी इसलिए तो ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दानी खाटू वाले शाम कहते हैं अम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सर का कर भगतों का होगा ये खाटू की सर का कर भगतों का होगा किन्पू महाभारत का युद्ध था उसने देखना चाहा उचय स्थान पे कृष्णा जी ने उनका सीस बधाया फिर तो दोनों से नाओं में युद्ध हुआ भारी रहा देखता बरबरीक सबको बारी बारी अठारा दिनों तक कुरुप छेत्र में युद्ध है गोर हुआ हुई अधर्मक विजय धर्मका फिर से जीत हुआ विजय हुए है पंड़ों वो तो जीत का जशन मनाए बरबर क्या देखा तुमने फिर तो पूछने आए देख क्रिशना जी को बरबरिक फिर मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिशिक दाने खाटों वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटों के सरकार कर भगतों का उतार कहें युधिष्टिर ये युध तो है मैंने जितवाया भीम कहें मेरी गदा के आगे कोई टिक ना पाया अरजुन बोले कौन भला है मुझे साधन धारी नकुल सहदेव करें बढ़ाई खुद की बारी बारी सुनकर बोले बरबरिक मैंने सब देखा है करते हो अभिमान जो खुद पर वो सब मिध्या है इस युध में बस कृष्णा जी का चला सुदर संचक्र काली रूप में द्रोपदी को देखा मैंने भरते खपन इतना सुनकर पंडो सारे चुप हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खातू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खातू की सरकार कर भगतों का उतार ये खातू की सरकार कर भगतों का उतार हुआ अहम पंडवों को बर्बरीक ने मीटाया क्रिशना जी ने खुश होकर अपनाय उतार बताया नीले घोडे पर सवार होकर ये आये थे नीले घोडे वाले ये इसलिए कहाए थे बोले क्रिशना कल युग में होगा तेरा वाल अपने भगतों के सब दुखपल में कर दोगी ना खातू नगरी में होगा बड़ा पावन तेरा अधा मेरे नाम से भक्त तुम्हें बोलेंगे खातू शाम इसलिए मेरे बाबा खातू शाम कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खातू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खातू की सरकार कर भगतों का उद्धा ये खाटों की सरकार तरे भगतों का उद्धा आज भिदर सन को लगती भगतों की भीड अपार मनों कामना पूरण करते खाटों की सरकार शाम धड़ी अपने भगतों में खुसिया रहे है बार ये चाहे तो निर्धन के भी लग जाते है ठार हंस राज रिलहन तिर दर पे सीश जुकाता है डीयस पाल बड़ी स्रद्धा से महिमा तेरी गाता है फाज सुरेस को हे बाबा देना इतना वर्दान करता रहूं गुड़ गाने सदा बस इतना हो जाएगा मूरक ग्यानी बन जाएगर आप जो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका कर भगतों का उल्था